Hello friends, welcome to Success Plus Academy. This is Kamal Ramwani. I hope you are doing fine today. तो देखिए कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन्स बहुत ज़्यादा अभी चल रही हैं, ये न्यूज़ चल रही है कि क्या-क्या रीसेंट डेवलपमेंट्स हो गए हैं, क्या-क्या अपडेट्स आ गई हैं, नई वैक्सीन भी आई हैं, हमारे इंडिया में क्या डेवलपमेंट हो रहा है, ऑल ओवर ग्लोबली क्या-क्या चीज़ें हो गई हैं, एक सारा हम इस शॉर्ट वीडियो में देख लेंगे, कवर कर लेंगे क्या-क्या वैक्सीन्स हैं, क्या-क्या candidates हैं हमारे, हमारे पास अवेलेबल जो इस वैक्सीन के लिए काम कर रहे हैं। ठीक है, तो देखते हैं। देखिए सबसे पहला जो कैंडिडेट है वो है फाइजर बायोएनटेक वैक्सीन। देखिए फाइजर यहाँ पे यूएस बेस्ड फार्मास्यूटिकल कंपनी है और BioNTech Germany based pharmaceutical company है। दोनों ने मिलके B N T one six two B two नाम की यहाँ पे वैक्सीन का जो है डेवलपमेंट किया है। ठीक है, देखिए आर एन ए बेस्ड पे ये काम करेगी, जिसमें ये, अ, वायरस के जेनेटिक कोड को यूज़ करेंगे और जो इन्फेक्टेड बॉडी हैं उनमें इंसर्ट करके इसको काम करेंगे। इससे क्या होगा कि इम्यून सिस्टम जो है जन-, अ, अपने आप डेवलप होने लग जाएगा सामने जो, अ, इन्फेक्टेड बॉडी है उसमें। ठीक है, तो आरएनए बेस्ड पे ये काम करेगा, कुछ वेक्टर बेस्ड पे भी करेंगे, वो हम आगे देखेंगे कि किस तरीके से क्या चीज़ें इनमें डिफरेंस हैं। ठीक है, फेज, फेज़ वन का जो रिजल्ट है वो आ गए हैं कि, अ, मोर देन नाइन्टी परसेंट इसकी एफिकेसी निकली है। एफिकेसी मतलब कि गुणवत्ता जो है कि जि-, जितना ये काम करेगी। ठीक है, फोर्टी थ्री थाउजेंड पीपल पे जो है ये वैक्सीन ट्राई करी गई थी और देखो इनके कोई हेल्थ कंसर्न, सेफ्टी कंसर्न्स नहीं निकले, मतलब ऐसी कोई प्रॉब्लम जो है इन, इन लोगों पे ज़्यादा आई नहीं है। ठीक है, इनके बॉडी में दो डोजेज में ये दी जाएगी तीन हफ्ते के बाद, मतलब एक डोज उसके बाद तीन हफ्ते बाद दूसरा डोज, इस तरीके से ये जो है वैक्सीन काम करेगी। देखो सबसे बड़ी जो इसकी प्रॉब्लम देखी जा रही है वो ये है कि इसको बहुत ज़्यादा कोल्ड टेम्परेचर पे रखना पड़ेगा, माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पे इसको रखना पड़ेगा। अब अगर कहीं ट्रांसपोर्ट भी करना है तो स्पेशल बॉक्सेस में इसको ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा, जो कि उन स्पेशल बॉक्सेस में ड्राई आइस, ठंडी बर्फ़ रखी जाएगी और जीपीएस ट्रैकर के साथ उनको इंस्टॉल किया जाएगा। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि ये थोड़ी सी इसमें प्रॉब्लम देखी जा रही है जो कि कोल्ड टेम्परेचर वाली है, जो कि बाकी वैक्सीन्स में किसी किसी वैक्सीन में आपको नहीं मिलेगा, वो हम आगे देखेंगे अगली स्लाइड्स में। ठीक है, इसकी जो प्राइसिंग अराउंड अराउंड देखी जा रही है वो बीस डॉलर, अ, एक सिंगल डोज की जो है प्राइसिंग इसकी देखी जा रही है। देखिए अभी न्यूज़ में आया था, हमारे यूनियन हेल्थ मिनिस्टर जो हर्षवर्धन जी हैं, अ, उन्होंने अभी बोला था कि, कि फाइज़र और बायोएनटेक वैक्सीन की जो B N T one six two B two जो वैक्सीन है, इसका इंडिया में इतना ज़्यादा नीड नहीं लग रहा है, इसीलिए इसका कोई टाई अप नहीं है इंडिया में किसी और कंपनी के साथ, और इसकी जो है मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में नहीं चल रही है। ठीक है, कोई डेवलपमेंट इसका इंडिया में नहीं चल रहा है। ठीक है, तो नीड इसलिए नहीं है इंडिया में क्योंकि इंडिया में हमारे पास ऑलरेडी candidates हैं जो इंडिजीनियस, इंडिया की जो लोकल, वैक्सीन के डेवलपमेंट पे काम कर रहे हैं और क्या है वो हम आगे देखते हुए चलेंगे। उसके बाद देखो एक है हमारे पास मॉडर्ना वैक्सीन है, ये भी यूएस बेस्ड फार्मास्यूटिकल कंपनी है मॉडर्ना, उसने बनाई है M R N A one two seven three इसका नाम है। ये भी देखिए वही आर एन ए बेस्ड ही है कि वही जेनेटिक कोड लेकर आ, काम करेगी, ये वायरस का जेनेटिक कोड लेकर, ठीक है। इसके भी देखो जो हैं इंटरिम एनालिसिस, मतलब अभी बीच के एक एनालिसिस आए हैं जो चल रही हैं इनकी, उस उसमें देखो एफिकेसी कितनी निकली है वैक्सीन की, वो है 94.5% इसकी एफिकेसी जो है आई है, ठीक है। तीस हज़ार जो है लोग इन्वॉल्व किए गए थे ट्रायल में, ठीक है। आधों को वैक्सीन दिया गया था और हाफ को डमी इंजेक्शंस जो है इंजेक्ट किए गए थे। उसके बाद देखो सेम वही दो डोसेज में, देखो सारी की सारी जो हैं वो दो डोसेज में ही काम करती हैं जितनी भी वैक्सीन है यहाँ पे, जित कैंडिडेट जो अवेलेबल हैं अभी हाल फिलहाल उनकी बात करें, ठीक है। दो डोसेज में काम करेगी, फोर वीक्स अपार्ट, मतलब चार हफ्ता, जो वो तीन हफ्ते में थे डोज, यहाँ पे चार हफ्ते में, ठीक है। देखो कंपेरेटिवली ये ईजी है स्टोर करना जो M R N A one two seven three को फाइजर वाली से। इसका जो टेम्परेचर है वो अराउंड माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस के पे काम कर जाएगा, मतलब माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे अगर रखते हैं तो स्टेबल रहेगी अप टू सिक्स मंथ्स, ठीक है। उसको माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पे रखने की नीड थी, किसको, फाइजर बायोएनटेक की जो वैक्सीन थी। उसके बाद देखो इसका क्या है, अराउंड ट्वेंटी फाइव डॉलर पर डोज इसका देखा जा रहा है। देखो मॉडर्ना और फाइजर के जो इंडिया में डेवलपमेंट करने के लिए अभी इसके टाई अप नहीं हुए हैं और इसके ऊपर इंडिया में कोई भी काम नहीं चल रहा है इन दोनों वैक्सीन का। जैसे स्पुतनिक वी का चल रहा है, स्पुतनिक वी का डॉक्टर रेड्डी रेड्डी की जो लैब है, हैदराबाद बेस्ड फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो, वो इंडिया में काम कर रही है स्पुतनिक वी के ऊपर। वो देखेंगे हम आगे की स्लाइड्स में दिख जाएगा आपको। देखो ये रहा स्पुतनिक वी, आपको पता है कि फर्स्ट जो रजिस्टर्ड जो वैक्सीन थी ग्लोबली, रशिया ने इसको किया था सबसे पहले रजिस्टर स्पुतनिक वी नाम से, ठीक है। ये वेक्टर बेस पे काम करेगी, मतलब वो आरएनए बेस थी, इससे पिछली जो दो थी ये वेक्टर पे काम करेगी। इसका मतलब क्या है, ये जो वायरस है, वायरस के ऊपर जो स्पाइक्स लगे होते हैं वो कांटे से होते हैं, आपको पता है, उन उनमें एस प्रोटीन होता है, उसको निकाल के ये किसी और जो वायरस है एक तरीके से आप कह सकते हैं उसमें इंजेक्ट करके और बॉडी में डालेगी, लोगों के बॉडी में, ठीक है। वहां से इस तरीके से ये काम करेगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा बायोलॉजिकल नहीं जाएंगे हम। उसके बाद देखो क्या है कि यहाँ पे रशिया की हेल्थ मिनिस्ट्री जो है जमेलिया रिसर्च सेंटर और आर डी I F, ठीक है, इन्होंने स्टेटमेंट में बोला था कि वैक्सीन जो है अराउंड 95% इफेक्टिव है। एफिकेसी एफिकेसी इसकी कितनी आई है, अराउंड 95%, ठीक है।
उसके बाद देखो क्या है कि कैलकुलेशंस किस बेस पे थी, अ, forty two, forty two days का जो डेटा है उसके बेस पे जो है इनकी कैलकुलेशन की गई थी। उसके बाद देखो इन्होंने बोला है कि जो ये भी देखो सेम दो डोज पे काम करेगी ये वैक्सीन भी, और इसकी जो प्राइसिंग है अराउंड बोला है कि लेस देन टेन डॉलर, मतलब टेन डॉलर के अराउंड इसकी रहेगी। रशियंस के लिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी क्योंकि देखो आपको पता है रशियन बेस्ड है। इंडिया में डॉक्टर रेड्डी के साथ, डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरी के साथ इसका टाई अप है और इंडिया में इसका डेवलपमेंट भी चल रहा है, वो हम देखेंगे आगे की और स्लाइड्स में। देखो इसके लिए जो टेम्परेचर है, नॉर्मल फ्रिज टेम्परेचर जो बोला जाता है टू टू एट डिग्री सेल्सियस तक रख सकते हैं स्पुतनिक वी के लिए। तो ये भी कंपेरेटिवली अगर देखा जाए तो टेम्परेचर इसका ठीक है। बाकी जो दो थी हमारी जिनके लिए माइनस ट्वेंटी डिग्री और माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस रखना पड़ रहा था, ठीक है। और देखते हैं एक और, देखो जो सबसे स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट बोला जा रहा है अभी वो ये है यहाँ पे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका वैक्सीन। देखिए एस्ट्राजेनेका जो फार्मास्यूटिकल मेजर है, स्वीडिश ब्रिटिश कंपनी, ठीक है, स्वीडिश ब्रिटिश कंट्री का ओरिजिन है एस्ट्राजेनेका का, ठीक है। इसने मिलके यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड के साथ मिलके बनाई है A Z D one triple two, ठीक है। एस्ट्राजेनेका पेरेंट कंपनी है इसकी, जो नाम है वैक्सीन का वो A Z D one triple two है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट क्यों माना जा रहा है इसको, जबकि इसके ट्रायल्स ने सेवेंटी परसेंट एफिकेसी दी है, जबकि बाकी कैंडिडेट्स हैं उन्होंने नाइन्टी परसेंट, ninety four point five percent तक दी है। क्यों बोला जा रहा है, क्यों? इसके रीजन हैं दो तीन। एक कि इसको जो है कोल्ड टेम्परेचर्स पे रखने की ज़रूरत नहीं है, बाकी जो वैक्सीन है उनको रखना पड़ रहा है minus twenty, minus seventy degree Celsius तक, यहाँ पे इसको नहीं है। देखिए यहाँ पे one of the easiest vaccine to distribute क्योंकि it does not need to be stored at very cold temperatures. एक और रीज़न बोला जाता है इस वाली के बारे में कि हाफ डोज बूस्ट देती है, कि दो डोज का जो काम है उसमें इन्होंने इनका डेटा को जिस तरीके से आया था कि जो पहला डोज है उसको अगर हाफ आधा भी दे रहे हैं और दूसरा वाला डोज है उसको पूरा दे रहे हैं, तो उसमें जो रिजल्ट्स हैं, जो इनके आउटकम बहुत अच्छे आए थे, ठीक है। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि पहला डोज अगर आधा देंगे तो हम डिस्ट्रीब्यूट अच्छे से कर पाएंगे, ज़्यादा लोगों के पास जा पाएगा और उतनी क्वांटिटी की नीड नहीं पड़ेगी, ठीक है। और क्या है कि कंपेरेटिवली बहुत चीप है, है ना, ओनली टू पॉइंट फाइव डॉलर एक डोज, डोज का यहाँ पे इन्होंने बोला। इन्होंने देखो गावी के साथ पैक्ट साइन किया है, जो किसने, एस्ट्राजेनेका ने और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने। एस्ट्राजेनेका ने बोला है कि हम इस वैक्सीन पे कोई हमारा मार्जिन नहीं रखेंगे, कोई हम प्रॉफिट बेस्ड हम नहीं करने वाले हैं, इसीलिए इसकी प्राइसिंग आपको दिख रही होगी कि बहुत ज़्यादा कम है, बहुत चीपली आपको अवेलेबल हो जाएगी। इंडिया में देखो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो पुणे बेस्ड है वो इस पे काम कर रही है, इसके साथ मिलके टाई अप करके इस वैक्सीन के डेवलपमेंट पे काम चल रहा है इंडिया में। आगे की स्लाइड्स में हम देखेंगे, ठीक है। बीस हज़ार लोगों ने वॉलंटियर किया था इसके ट्रायल में, बीस हज़ार लोगों का अभी चल रहा है, ठीक है।
तो आपने देख लिया होगा कि क्यों ये वाली जो है सबसे स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट इसको माना जा रहा है कंपेयर करें अगर बा, बाकी कैंडिडेट से हम, ठीक है। उसके बाद देखो अगर हम इंडिया के डेवलपमेंट्स की बात करें कि इंडिया में किस तरीके का क्या क्या चल रहा है, तो एटलीस्ट फाइव वैक्सीन कैंडिडेट्स यहाँ पे माने जा रहे हैं जो काम चल रहे हैं, ठीक है। तो देखो मैंने आपको बताया भी कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया यहाँ पे पुणे बेस्ड जो है वो फेज थ्री के ट्रायल चल रहे हैं ICMR Indian Council of Medical Research के साथ मिलके ऑक्सफोर्ड की एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के लिए, ठीक है, जो कि सबसे स्ट्रांग मानी जा रही है यहाँ पे अभी तक के लिए, ठीक है। उसके बाद इंडिया में और भी क्या क्या चल रहे हैं, देखो सबसे फर्स्ट इंडिजिनियस जो रजिस्टर करी थी वो थी हमारी कोवैक्सीन, वो किसने, हैदराबाद बेस्ड हैदराबाद बेस्ड भारत बायोटेक ने, ठीक है, इसने भी मिलके I S I C M R के साथ मिलके किया था, ठीक है। इनका भी प्रोग्रेस चल रहा है, इन्होंने हालांकि अभी रिजल्ट अभी किसी भी फेज के नहीं बताए हैं, थर्ड फेज इनका स्टार्ट हो गया है, थर्ड ट्रायल जो चल रहा है, लेकिन रिजल्ट अभी तक नहीं बताए हैं। एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सिक्सटी परसेंट तक इसकी जो है एफिकेसी होगी, ऐसा बोला जा रहा है। देखो फिफ्टी परसेंट के अराउंड एफिकेसी चाहिए, अगर फिफ्टी परसेंट मिल जाती है तो जो वैक्सीन है वो अप्रूवल के लिए रेडी हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके लिए बोल रहे हैं कि सिक्सटी परसेंट तक जो है एक्सपेक्ट कर रहे हैं मिल जाएगी, ठीक है। इनएक्टिवेटेड टाइप वैक्सीन है इसकी, ठीक है, मतलब दो टाइप की यहाँ हमारे पास जो है मेथड होते हैं, इनएक्टिवेटेड टाइप और एक होता है हमारा लाइव टाइप, ठीक है। तो इनएक्टिवेटेड टाइप यहाँ पे इसको बोला जा रहा है। इनएक्टिवेटेड टाइप का मतलब क्या है, देखो हमारे पास स्पुतनिक वी था जो वेक्टर बेस्ड था, सेम वेक्टर बेस्ड की तरह ही काम करता है। तो आप ये मान सकते हैं कि जो एस प्रोटीन लेके जो काम करते हैं उसी तरीके का मेथड है वो हमारा जो है कोवैक्सीन का है यहाँ पे, ठीक है। ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका का तो आपको पता ही है। उसके बाद देखो क्या है यहाँ पे एक और कैंडिडेट यहाँ पे हमारा है इंडिया का कि सडीला की जो है यहाँ पे, ये भी हैदराबाद बेस्ड है, जाइकोविड, ठीक है। इसने भी अपने सेकंड फेज के जो ट्रायल हैं वो कंप्लीट कर रहे हैं, कर लिए हैं और जो रिजल्ट का यहाँ पे वेट हो रहा है। देखो डीएनए टाइप वैक्सीन है इसकी, जैसे वो आरएनए टाइप थी हमारी फाइजर की, मॉडर्ना की, उस टाइप की ही ये है, जेनेटिक कोड पे ये भी काम कर रही है। उसके बाद देखो हमारे पास स्पुतनिक वी का मैंने आपको बताया था, इंडियन डेवलपमेंट के लिए जो टाई अप किया गया है वो है डॉक्टर रेड्डीज की, डॉक्टर रेड्डीज लैब्स के साथ, जो हैदराबाद बेस्ड कंपनी है डॉक्टर रेड्डीज लैब, उसके साथ टाई अप किया है यहाँ पे। और स्पुतनिक वी का इंडिया में जो है डेवलपमेंट हो रहा है और उस पर काम चल रहा है, ठीक है। और देखो एक और यहाँ पे एक कैंडिडेट है जो कि अभी उसके अर्ली फेज के ट्रायल चल रहे हैं, मतलब अभी जस्ट स्टार्ट ही किया है, वो है Hyderabad based Hyderabad based biological E's vaccine, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, जो सबसे स्ट्रांग बताया जा रहा है वो यहाँ पे बोला जा रहा है ऑक्सफोर्ड की, ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है। रीज़न मैंने आपको बता दिए हैं कि क्यों है। बाकी हमारी इंडिजिनियस कोवैक्सीन पे भी बहुत टाइम से काम चल रहा है, इसका थर्ड फेज जो है वो स्टार्ट हो गया है। रिजल्ट अभी इन्होंने अभी रिलीज नहीं किए हैं किसी भी ट्रायल के, लेकिन एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सिक्सटी परसेंट तक इसकी जो है एफिकेसी हमें मिल जाएगी, ठीक है। तो जो वैक्सीन्स के बारे में जितना भी था, डेवलपमेंट क्या हो रहा है और वो सारा हमने देख लिया है, ठीक है। तो this is the end of our video. अगर वीडियो समझ में आया हो, पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, अदर एस्पिरेंट्स के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस टाइप के वीडियोस के अपडेट आप तक पहुंच जाएं। बाकी thanks for watching and have a good day.